हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही चटपटा और एकदम टेस्टी सा नाश्ता। तो ये एक बाउल ले लेंगे और इसमें आधी कप मैदा हम डाल रहे हैं और आधी कप हम डाल रहे हैं गेहूँ का आटा। तो आप पूरा ही मैदा से या पूरे ही गेहूँ के आटे से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। नमक डालेंगे थोड़ा सा और थोड़ी सी अजवाइन डाल लेंगे। उसके बाद एक चम्मच हम तेल इसमें डाल रहे हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके मसलते हुए, ताकि जो तेल और वो हमने डाला है नमक और अजवाइन और मैदा और आटा है तो वो अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए, एक ही जगह पे ना रहे हैं। तो इसको अच्छे से ऐसे उंगलियों से बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और पानी डाल के इसका एक डो बना लेंगे। तो पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे, ज़्यादा हार्ड भी नहीं चाहिए और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं चाहिए आटा। तो जैसे हम पूरी का लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही लगाएं। इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। और इधर पैन में हमने, इधर पैन गरम हो गया है तो उसमें हमने 2 चम्मच तेल डाल लिया है। तेल को थोड़ा गरम होने देंगे। उसके बाद इसमें आधी चम्मच जीरा डाल लेंगे और थोड़ा सा हमने साबुत धनिए को क्रश कर लिया था वो डाल देंगे। तो धनिए का बहुत अच्छा टेस्ट आता है अगर धनिया ऐसे क्रश करके हम किसी उसमें डालते हैं, स्टफिंग में डालते हैं तो बढ़िया लगता है। तो ऐसे करके और इसे थोड़ा भून लेंगे। गैस को लो पे ही रखेंगे। 2 हरी मिर्ची कट करके डाल देंगे और हरी मिर्ची को भी इसी के साथ भून लेंगे। तो ऐसे करके ज़्यादा जलाएंगे नहीं, हल्का सा ही भूनेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हम एक चुटकी हींग डाल रहे हैं। तो हींग अगर पहले हमें ध्यान नहीं रहा तो पहले ही डाल देना चाहिए था। तो ये हींग भी हल्की सी भून लेते हैं इसी के साथ। और उसके बाद हम एक प्याज को ऐसे ही लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया था तो उसको डाल देंगे और इसे प्याज को हल्का सा भून लेते हैं। तो ज़्यादा भी नहीं भूनेंगे, हल्का सा कलर आ जाएगा, बस इतना ही हमें इसे प्याज को भूनना है। तो लो फ्लेम पे ही हम इसे प्याज को भून लेते हैं। तो ये हल्का सा हमने प्याज को भून लिया है। उसके बाद 2 आलू को हमने ऐसे ही हाथों से ही मसल लिया था तो उसको डाल देंगे। उबला हुआ आलू है ये, तो इसको भी बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो हमने ज़्यादा गुठलियाँ नहीं रखी हुई हैं, इसको थोड़ा बारीकी वो कर दिया था। आप चाहें तो कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। तो ऐसे करके और थोड़ा आलू को भून लेंगे और उसके बाद इसमें आधी चम्मच धनिया पाउडर डाल लेंगे, एक चुटकी हम हल्दी डाल लेंगे।
और आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। तो अगर आप खाते हो लाल मिर्ची तो डालिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। उसके बाद थोड़ा सा हम चाट मसाला डाल लेंगे और थोड़ा गरम मसाला डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो भी अच्छे से आलू के साथ भुन जाए। बढ़िया सा इसे आलू को भी ऐसे ही डेढ़ से दो मिनट तक इसे आलू को भी बढ़िया सा ऐसे ही मसलते हुए और अच्छा सा भून लेते हैं। तो गैस को लो और मीडियम के बीच में कर लेंगे। ऐसे आलू को भून लेंगे ऐसे करके दबाते हुए ताकि कोई गुठलियाँ होंगी तो वो भी ख़त्म हो जाएँगी। ऐसे करके हम मसलते हुए इसको भूनेंगे। तो ये भून के हमने तैयार कर दिया है। गैस को बंद कर देंगे और इसमें थोड़ा सा धनिया डालना हम भूल गए थे तो थोड़ा धनिया की पत्तियाँ डाल के और इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो गैस को हमने बंद कर दिया है क्योंकि काफ़ी गर्म है मसाला। तो इसको मिक्स करने के बाद और इसे ठंडा होने के लिए रख लेंगे। तो इधर हमने एक प्लेट ली है, प्लेट में डाल देते हैं इसे सारे ही मसाले को। तो जब तक हम आगे की तैयारी करेंगे तब तक ये मसाला भी अच्छे से ठंडा हो जाएगा। तो एक मिक्सी का जार लिया हमने, थोड़ा हम धनिया की पत्तियाँ डाल रहे हैं इसमें, धनिया के डंठल समेत ही डाल रहे हैं, पत्तियाँ नहीं डाल रहे हैं। उसके बाद तीन से चार हरी मिर्ची इसमें डाल रहे हैं। तो इनका अच्छे से दबा लेंगे। छोटे जार में हम बना रहे हैं। तो एक प्याज को हमने ऐसे ही मोटा मोटा कट कर लिया था, उसे भी डाल देंगे। तो इस नाश्ते के साथ अगर हम इस तरीके से चटनी बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा नाश्ता और भी। तो नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा साबुत जीरा डालेंगे और थोड़ा सा अदरक और लहसुन डाल लेंगे। तो एक टुकड़ा अदरक का है, चार पांच फली लहसुन की है, उसे भी डाल देंगे और आधे नींबू का जूस हम इसमें डाल देंगे। तो एकदम चटपटी सी लगेगी चटनी। तो ये आधे नींबू का जूस भी डाल देंगे और उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, दो चम्मच के करीब, और उसके बाद इसे ग्राइंड कर लेते हैं अच्छे से। तो ये हमने ग्राइंड कर लिया है इसको। तो ये आप देखिए कितनी देखने में ही चटनी इतनी टेस्टी लग रही है। तो इसको एक बाउल में निकाल के रख देते हैं। तो ये इसे साइड में रख देंगे।
और आगे की तैयारी करते हैं। तो इधर हमारा आटा भी बढ़िया सा वो हो गया है मतलब अच्छे से उस फूल गया है, बढ़िया सेट हो गया है। तो इसको दो चार हाथ मार के और इसे बढ़िया सा सेट कर, बढ़िया सा स्मूथ सा बना लेंगे। तो ये आप देखिए एकदम स्मूथ सा हो गया है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे साइड में करते हैं और चकला ले लेंगे और एक छोटी सी लोई हमने ली है, जितनी हम पूरी के लिए लेते हैं उससे भी छोटी ही है। तो इसको बेल लेते हैं। तो इसको हमें पतला ही रखना है। तो ऐसे करके और बेल के इसे थोड़ा बड़ा सा तैयार कर लेंगे। तो ये आप देखिए एकदम पतली सी बनाई है हमने, रोटी से भी काफ़ी पतली है। उसके बाद इसकी जो किनारियाँ हैं वो कट कर लेंगे ऐसे करके। तो चारों तरफ़ से हमने इसे कट कर लिया है। उसके बाद ये साइड उठा लेंगे और ये जो हमारे पास आटा बचा हुआ है उसी में ये बनाने के काम आ जाएगा। और जो हमने स्टफिंग बनाई थी आलू प्याज की, वो इसमें बीच में रख देंगे एक चम्मच। इसको अच्छे से सेट करके ऐसे दबाते हुए और उसके बाद थोड़ा सा इसमें साइड साइड में पानी लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। तो ऐसे करके और चारों तरफ़ पानी लगा लेंगे इसमें। उसके बाद एक साइड से उठाएँगे, बहुत ही ज़्यादा पतला है ये। तो ऐसे करके उठा के और इसके ऊपर कर देंगे, ऐसे दबा देंगे इधर से भी और उसके बाद साइड के भी उठा के ऐसे दबा लेंगे। तो हमने पानी लगा रखा है तो कोई भी खुलने का डर नहीं है, एकदम से बढ़िया सा चिपक रहा है ये। उसके बाद थोड़ा सा हम आटा डाल लेंगे या फिर मैदा डाल लेंगे और हल्का सा इसे बेल लेंगे ऐसे करके। तो ये आप देखिए थोड़ा सा बेल के ऐसे ही करके और ये आप देखिए तो हमारा नाश्ता बनके एकदम तैयार हो गया है। तो ऐसे ही बना के हमने चार बना के तैयार कर दिए हैं। उसके बाद गैस की तरफ़ चलेंगे। तो इधर हमने पैन रख दिया है, पैन में थोड़ा सा तेल डाल लेंगे। तो ऐसे फैलाते हुए डालेंगे ताकि पूरे पैन में, इसे पूरे पैन में चला जाए। उसके बाद एक एक करके हम इसे रख लेंगे। तो जितने भी इसमें आएँगे उतने रख लेते हैं। तो ये चारों को हमने एक ही बार में रख दिया है। उसके बाद इसे बनने देंगे, लो और मीडियम के बीच में ही रखेंगे गैस को और थोड़ी देर तक बिल्कुल भी छेड़ेंगे नहीं, उसके बाद ही हम इसे पलटेंगे। तो ये आप देखिए कितना बढ़िया सा कलर इसमें आने लग गया है। तो हमने जब आटे को बेला था तो काफ़ी पतला सा रखा हुआ था, तो इसलिए कच्चा भी नहीं रहेगा और ज़्यादा तेल में बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। कम ही तेल में बन के ये तैयार हो जाएगा। तो ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी सेक लेंगे, फिर से हम इसे पलट लेंगे। तो ये आप देखिए दूसरी साइड से भी बढ़िया सा कलर आने लग गया है।
तो ऐसे ही एक दो बार पलटते हुए और बढ़िया सा करारा कर लेंगे इसको। तो ये दोनों साइड से बढ़िया सा बन गया है तो हम पलट के दिखाते हैं आपको। तो एकदम कलर से ही पता चल रहा है कि ये अच्छे से सीख गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। सारे ही बन के तैयार हो गए हैं। तो ऐसे करके आप बनाएँगे। आप चाहे तो बच्चों के टिफ़िन के लिए भी ऐसे बना सकते हैं। मैदा ना डाल के आप गेहूँ के आटे से ही ये बना सकते हैं। तो ये बन के हमारा नाश्ता बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसको चटनी के साथ या फिर ऐसे ही भी खाएँगे, बहुत ही टेस्टी लगेगा। वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। कमेंट में हमें ज़रूर बताएँ कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। Thank you.